My dear students, I welcome you all to your maths class. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एडिशन। एडिशन का क्या मतलब होता है? पुटिंग टुगेदर। अब ये पुटिंग टुगेदर क्या है ये मैं आपको समझाती हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कि यहाँ आपको ये तीन पेंसिल्स दिख रही होंगी, है ना, वन टू थ्री। अब मैं आपसे बोलूँगी अगर मैं यहाँ इनके साथ दो पेंसिल्स और रख दूँगी तो ये कितनी हो जाएंगी? शाबाश। तो ये हमारे पास कितनी है? वन टू थ्री। कितनी है हमारे पास? थ्री पेंसिल्स। ओके, तो ये कितनी पेंसिल्स है हमारे पास? वन टू। ये कितनी है हमारे पास? वन टू। तो अब ये अगर मैं आपको बोलूँगी इन सारी पेंसिल्स को एक साथ काउंट कर लीजिए तो ये कितनी हो जाएंगी? शाबाश, वन टू थ्री फोर फाइव। कितनी होगी हमारे पास ये पेंसिल्स? वेरी गुड, फाइव। कितनी होगी हमारे पास? फाइव। तो जब मैंने आपसे पूछा ये हमारे पास तीन पेंसिल्स हैं, ये हमारे पास टू, टू पेंसिल्स हैं, तो कितनी होगी टोटल हमारे पास? फाइव। तो जब हम इन पेंसिल्स को इनके साथ ऐड कर रहे हैं तो इनके साथ हम एक साइन लगाते हैं जिसको बोलते हैं प्लस साइन। क्या बोलते हैं? प्लस साइन, ठीक है। और जब मैं आपको बोलूँगी थ्री प्लस टू कितना हो गया? फाइव। जैसे वन टू थ्री फोर फाइव। तो इसको बोलते हैं एडिशन, यानी कि पुटिंग टुगेदर, एक साथ करना। अब आप इनको एक साथ कर लीजिए और काउंट कीजिए ये कितनी हो जाएंगी। शाबाश, वन टू थ्री फोर फाइव। चलिए बच्चों, अब देखिए हमारे पास यहाँ कितनी कलर पेंसिल्स हैं, कलर पेन सॉरी, तो कितनी है ये? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? फोर। और यहाँ हमारे पास कितने कलर्स हैं? वन टू थ्री, तो कितने हो गए? थ्री। और बीच में हमने इसमें कौन सा साइन डाला, कौन सी निशानी डाली? प्लस की। तो अब फोर प्लस थ्री कितना हो गया? शाबाश, काउंट कीजिए, one two three four five six seven. तो four plus three seven. Very good. मुझे उम्मीद है कि आप सबको समझ आ रहा होगा। इंशाल्लाह कल हम फिर से मिलेंगे और अपने एडिशन के टॉपिक को आगे और बढ़ाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।